Welcome दोस्तों, स्वागत है Rajendra nursing academy RNA पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों एक न्यूज़ है आप सभी के साथ शेयर करनी है कि जो सवाल है लीक पर बड़ा सवाल है कि जो पेपर लीक हुआ है राजस्थान CHO का हुआ है कि नहीं हुआ, इस पर एक बड़ा सवाल है। अभी भी परीक्षा से तीन घंटे बाईस मिनट पहले ये पेपर बाहर आ गया था, ये पर्सनस बाहर आ गए थे, शेयर करने वाले अभ्यर्थी भी। तो दोस्तों एक सवाल है SOG से भी कि भास्कर ने भास्कर ने नंबर जारी किए हैं आरोपी को पकड़ने के लिए। तो आप देख पा रहे होंगे कि ये नंबर है आपके सामने, ये एक इंटरनेशनल नंबर है, इंटरनेट नंबर है plus one two five six five zero seven seven nine zero zero nine से आए थे ये सवाल। तो अब हम आपको एक चीज़ बता देते हैं दोस्तों कि राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से रविवार को आयोजित हुई CHO भर्ती की जो परीक्षा थी उसको लेकर एक नया तथ्य जो है सामने आया है। झुंझुनू के निवासी सुनीता सेन को जिस व्यक्ति ने उसके जवाबों की लिस्ट भेजी थी वह करौली निवासी विनोद मीणा है। मीणा ने परीक्षा के दिन शाम को खुद को महेश सैनी बताया था और कहा था कि उसने न तो परीक्षा दी है और न ही किसी का पेपर भेजा। अब मंगलवार को उसने स्वीकार किया है कि उसने दो व्यक्तियों को उसके पास आए सवालों को लिस्ट भेजी थी, जिसमें सुनीता और एक अन्य व्यक्ति था। इसके बाद अब सवाल खड़ा हो गया है कि चयन बोर्ड, क्या चयन बोर्ड इस भर्ती के पेपर को लीक मानेगा? हालांकि चयन बोर्ड अभी SOG की जांच रिपोर्ट का इंतजार कर रहा है। विनोद मीणा ने बताया कि पहले दिन वह डर गया था कि पता नहीं अचानक यह क्या हो गया, इसलिए उसने झूठ बोला कि वह महेश सैनी है और उसने परीक्षा नहीं दी, ना ही किसी पर यह सवाल भेजे हैं। लेकिन अब SOG कार्यालय जाकर पूरे जो तथ्य है वो सौंपेगा। तो दोस्तों एक महिला अभ्यर्थी के मोबाइल पर पेपर भेजने वाला जो विनोद बोला इंटरनेट नंबर से आया था पेपर, 19 फरवरी को उसने अपना नाम महेश सैनी बताया क्योंकि वो डरा हुआ था इसलिए उसने अपना नाम छुपाया। 21 फरवरी को बोला कि मैं विनोद मीणा हूँ, दो को भेजे थे सवाल मैंने और परीक्षा दी थी मगर मेरे 40 नंबर ही आए हैं। अब बात कर बात ये है कि ये जो इंटरनेशनल इंटरनेट नंबर से जो पेपर आया है 19 फरवरी को शेयर किया था, ठीक है, सात बजकर आठ मिनट पर ये पेपर आ गया था और पेपर सुबह सात बज के बाईस मिनट पर इंटरनेट नंबर से पेपर आए थे और परीक्षा से पहले उस उसने ये सारे पेज एक नज़र में देख लिए थे, लेकिन उसने गेस पेपर समझकर इसको गंभीरता से नहीं लिया और उसने दो लोगों को यह भेजे। इसके बाद वह परीक्षा देने निकल गया। उसका खुद का परीक्षा केंद्र विद्यानगर सेक्टर तीन नया खेड़ा में स्थित था। तो बताया कि 100 में से 95 सवाल हल किए, 40 नंबर ही बैठे हैं बैठ रहे हैं। विनोद मीणा के साथ आए छात्र नेता गोविंद मीणा ने दावा किया है कि 10 पेजों में अंकित सवालों में कुल 86 सवाल पेपर में थे।
तो भास्कर के एक्सपर्ट ने बताया है कि एक ऐप ऐप से जनरेट होते हैं ऐसे number. Cyber expert Mukesh Chaudhary का कहना है कि एंड्रॉयड पे प्ले स्टोर और आईफोन पे एप्पल स्टोर में काफ़ी वर्चुअल नंबर उपलब्ध करवाने वाले ऐप मौजूद है, जो यूएसओ, कनाडा, यूके आदि देशों में भी फ्री में नंबर उपलब्ध करवा देते हैं। उन्हीं को यूज़ करके व्हाट्सअप अकाउंट बना लेते हैं। ये अकाउंट यूज़र अपनी आइडेंटिटी को छुपाने के लिए बनाते हैं। पिछले कुछ सालों में यह आम बात हो गई है। बाकी अब जो है बेरोज़गारों ने प्रदर्शन करने चालू कर दिए हैं। उनकी मांग है कि पेपर को दोबारा करवाया जाना चाहिए और उनकी जो मांग है वो जायज़ भी है। अगर पेपर लीक हुआ है तो ज़रूर दोबारा करवाया जाना चाहिए। अब हरि प्रसाद शर्मा जी ने, जो अध्यक्ष है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के, उन्होंने क्या कहा है? उन्होंने बोला है कि हम SOG की रिपोर्ट का इंतज़ार कर रहे हैं। जैसे ही SOG की रिपोर्ट आ जाती है, उनकी रिपोर्ट अगर पॉजिटिव आती है कि पेपर लीक हुआ है तो उसको निरस्त कर दिया जाएगा पेपर को और पेपर दोबारा करवाया जाएगा। तो वो बस रिपोर्ट का इंतज़ार कर रहे हैं SOG की, तो आजकल में उसकी रिपोर्ट भी आ जाएगी। तो ये थी दोस्तों एक इन्फॉर्मेशन जो आप सभी को साथ शेयर करनी थी, क्योंकि दोस्तों जिस हिसाब से सारे सबूत जो है वो इसके विरोध में जा रहे हैं, तो ऐसा लग रहा है कि ये पेपर जो है होने के चांस जो है दोबारा बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, प्रोबेबिलिटी बढ़ चुकी है। बाकी SOG की रिपोर्ट इसको जो है निष्पक्ष जांच करते हुए इसकी जो रिपोर्ट प्रस्तुत करेगी, उसके बाद जो चयन कर्मचारी बोर्ड है वो अपना निर्णय लेगा और बहुत ही जल्दी एक दो दिनों में आपको निर्णय भी पता चल जाएगा। तो दोस्तों अगर पेपर दोबारा होता है अगर पेपर दोबारा होता है तो हमारे यूट्यूब चैनल पर आप सभी को बहुत बेहतरीन तरीके से तैयारी करवाई जा रही है। आज से शुरू हो गया है अपना कारवां, आज दोपहर बारह बजे से जो है अपनी जो क्लासेस शुरू हो जाएगी। तो आप दोस्तों आप सभी से मेरा निवेदन है कि आप पढ़ाई करना है वो शुरू कर दें कि दोस्तों पेपर हो सकता है दोबारा, प्रोबेबिलिटी बहुत ज़्यादा बन रही है पेपर दोबारा होने की, तो आप पढ़ाई ज़रूर निरंतर बनाए रखें अपने। ऐसा ना सोचें कि पेपर की न्यूज़ आएगी कि पेपर होगा तब पढ़ेंगे, तो पढ़ाई ज़रूर करें। पेपर दोबारा होने के पूरे पूरे चांस है, तो पढ़ाई पढ़ाई आपको ज़रूर स्टार्ट कर देनी चाहिए। और अच्छी तैयारी करने के लिए, बेहतरीन तैयारी करने के लिए, स्मार्ट स्टडी के लिए आप Rajendra Nursing Academy को सब्सक्राइब करें। तो ये थी एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो आपके साथ शेयर करनी थी। Thank you, thank you so much. Video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you again, thank you so much.